नमस्कार, Niti's cooking में आपका स्वागत है। बहुत तेज़ गर्मी पड़ रही है, ऐसे में अगर खाने को मिल जाए Aam Panna popsicle या Aam Panna candy तो मज़ा ही आ जाए। ये केवल आपके शरीर को ही तरोताज़ा नहीं करेगी, बल्कि ये गर्मी भी भगाएगी, लू से भी आपको बचाएगी। तो है ना डबल काम, एक तो बिल्कुल फ्रेश कर देगी और दूसरा गर्मी में बाहर जाने से पहले एक आइसक्रीम कैंडी खा लीजिए, फिर देखिए गर्मी छू मंतर। तो चलिए नया फ्लेवर टेस्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की कैरी है, उसको बॉईल कर लिया है और इसमें जितना भी पल्प है मैं वो सारा पल्प इसमें से अलग कर दूँगी। अभी तक फ्रेंड्स अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, वरना फिर भूल जाएँगे। ये कैरी अभी बहुत ज़्यादा गर्म है, मैंने अभी बॉईल की है, तो मैं थोड़ा सा ठंडा पानी डाल रही हूँ ताकि इसकी जो गुठली है ना उसमें से पल्प ईजिली रिमूव कर सकूँ। सारा पल्प इकट्ठा कर लीजिए। तो पल्प मैंने सारा इकट्ठा कर लिया है। अब हम डालेंगे इसमें कुछ मसाले इसको चटपटा बनाने के लिए। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच भुना जीरा और आधा चम्मच सादा नमक। अब मैं डालूँगी इसमें ढेर सारे मिंट लीव्स, क्योंकि ये जो है ना, ये तो इस हमारी कैंडी को कलर बहुत अच्छा देंगे और दूसरा बहुत ज़्यादा ताजगी देंगे, बहुत अच्छी सी फ्रेशनेस, खुशबू बहुत अच्छी आएगी इसमें। तो अब मैंने ये ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लिया। अब इसमें डालूँगी मैं चीनी, मैं पिसी भी डाल रही हूँ, आप कोई सी भी डाल सकते हैं। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। मैंने दो बड़े चम्मच डाले हैं क्योंकि ये बहुत खट्टी होती है कैरी, तो इसको मिठास देना बहुत ज़रूरी है। अच्छे से ग्राइंड करना है ताकि पुदीने के पत्ते बहुत बढ़िया से पिस जाए। देखिए कितने बढ़िया पिस गए हैं, रंग बहुत ही अच्छा आ गया है, एकदम ग्रीन कलर आ गया है जो मुझे चाहिए। अभी तक तो Aam Panna आपने केवल पीने के लिए बनाया होगा, लेकिन पहली बार आप ट्राई कीजिएगा ये Aam Panna की कैंडी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। मैंने इसकी चटनी बना ली है, अभी इसमें से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है, मैं आपको बता ही नहीं सकती हूँ, काले नमक की, पुदीने के पत्तों की। अब इसमें मैं डाल रही हूँ फ्रेंड्स थोड़ा सा ठंडा पानी, क्योंकि कंसिस्टेंसी हमें इसकी थोड़ी सी पतली करनी है। ना बहुत ज़्यादा पतली होनी चाहिए, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। पतला हो जाएगा तो ऐसा लगेगा जैसे हम पानी चूस रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। तो इस तरह की कंसिस्टेंसी आप कर लीजिए इसकी। अब मुझे इसका रंग थोड़ा सा हल्का लग रहा है तो मैं मात्र एक चुटकी खाने वाला ग्रीन food कलर डाल रही हूँ, पर ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो मत डालिए। हालाँकि कलर बहुत अच्छा आ गया है, पर थोड़ा सा और अच्छा कलर लाने के लिए मैं इसमें ये ग्रीन food कलर डाल रही हूँ ताकि और भी अच्छा आ जाए कलर। देखिए अब कितना खूबसूरत कलर आ गया ना, देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है, कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। आप चाहें तो food कलर को बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, ये ज़रूरी नहीं है डालना। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना, और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट है। एक बार इसको फ्रीज़ करने से पहले चक्कर देखना बहुत ज़रूरी है। अगर मीठा कम है तो डाल दीजिए, नमक कम है तो डाल दीजिए। अब जो भी आपके घर में इस तरह से आइसक्रीम के popsicles हों वो आप ले लीजिए, जो शेप आपको पसंद है। आइसक्रीम के popsicle के अलग-अलग शेप्स आते हैं, आपको आपके पास जो अवेलेबल है वो ले लीजिए।
अब ये जो हमने Aam Panna बना के रखा है ना, बहुत ही डिलीशियस सा, ये इसमें फिल कर दीजिए। इसमें फिल करने से पहले टेस्ट ज़रूर कर लीजिए, और वैसे भी आपका मन नहीं मानेगा, टेस्ट तो करना बनता ही बनता है। और टेस्ट क्या करेंगे, मैं तो पूरा एक गिलास भर के पी चुकी हूँ। वाह, अमेजिंग, बहुत ही मज़ेदार सा लग रहा है ये, मुँह में पानी आ रहा है इसको देख देख करके। बस अब क्या करना है, इसका जो लिड है वो लगा दीजिए और उसके बाद हमें इंतज़ार करना है। बस थोड़ी सी देर का तो इंतज़ार करना ही पड़ेगा ना, जब तक कि अच्छे से जम ना जाए।
तो मैंने सारे ढक्कन लगा दिए हैं। अब ये जाएगी लगभग चार से छः घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर के अंदर। वैसे इसको इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, चार घंटे में आप चेक कर सकते हैं, चार घंटे के अंदर अंदर भी ये जम जाती है। मिल्क वाली जो आइसक्रीम होती है वो थोड़ा टाइम लगाती है।
तो फ्रेंड्स, मेरी Aam Panna candy जम चुकी है, popsicle बिल्कुल अच्छे से सेट हो गए हैं। अब हमें इसको निकालने के लिए पहले एक कंटेनर में पानी भरना है, नॉर्मल वाटर, और उसमें एक मिनट के लिए कम से कम आप ऐसे छोड़ दीजिए ताकि ये नीचे से जगह छोड़ देगी और निकालना आसान हो जाएगा। निकाल के दिखाती हूँ आपको मैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी खूबसूरत लग रही है ना, बहुत ही खूबसूरत लग रही है देखने में और खाने में उतनी ही टेस्टी है। बस आप इसको चूसते जाइए, आपका मन ही नहीं भरेगा बिल्कुल भी। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आने वाला है इस कैंडी का। इसमें वो सारे फ्लेवर्स हैं जो हमें चाहिए, खट्टा, मीठा, नमकीन, चटपटा। सच सच बताइएगा, आपके मुंह में भी पानी आ रहा है ना मेरी बातें सुन सुन करके। बस सारे इस तरह से popsicle बाहर निकाल लीजिए। बस अब इनको निकाल निकाल के आइस क्यूब्स पर रखते जाइए ताकि ये आसानी से मेल्ट ना हो। बीच में हम डेकोरेट कर देते हैं थोड़ा सा पुदीना के पत्ते और लेमन स्लाइस। बस जैसे ही घर में कोई आए तो उनको welcome कर सकते हैं इस तरह के Aam Panna popsicles या Aam Panna candy के साथ। आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी लाल मिर्ची स्प्रिंकल कर दीजिए, थोड़ा सा काला नमक स्प्रिंकल कर दीजिए, तो खाने में और भी ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। तो लीजिए फ्रेंड्स, तपती गर्मी को दूर भगाइए, तरोताज़ा हो जाइए और लू को भी दूर कर दीजिए बिल्कुल, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही फ़ायदा करने वाली आइसक्रीम है। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, फटाफट से सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। फिर मिलूंगी आपसे, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी समर।